हेलो फ्रेंड्स, तो आज हम देखेंगे बिल्बी नाम के एक डेजर्ट रेबिट की कहानी, जो उस्टेलियन आउट बैक में सर्वाइव करने के लिए स्ट्रगल कर रहा है, और अचानक उस पर एक बेबी बर्ट को संभालने के जिम्मेदारिया जाती है, तो चलिए देखते अब एक बहुत बड़ी प्रॉब्लम है, और अगर मिल भी जाए, तो बड़े और शक्तिशाली एनिमल्स उसे हत्या लेते हैं, यहीं हम बिल्बी नाम के एक डेजर्ट रेबिट को देखते हैं, जो डेजर्ट में अपने लिए खाना ढूनने गया था, लेकिन इस चकर में उसके पीछे एक अतनाक लीजर्ट पड़ जाती है, बिल्बी उसे बचने के लिए पूरी स्पीट से भागता है, जिससे उसके हाथ में पकड़े हुई बैरिस नीचे गिरने लगती हैं, लेकिन फिलहाल तो उसे अपनी जान की चिंता थी, वो उस लीजर्ट से बचने के ल चांस लेता है, और भागते वे पत्थर की नीचे बनी अपनी गुफा में चला जाता है, वो देखता है कि लीजर्ट अभी भी उसे ढूंड रही है, और उसे ना पाकर वहां से आगे चली जाती है, बिल्बी अपना लाया हुआ सारा खाना खालेता है, लेकिन इससे उसकी भूग जरा भी शांत नहीं होती, और तब वो गुफा से बाहर अपनी बची हुई पैरिस को लेने आता है, जल्दी जल्दी वो उन्हें कलेक्ट करने लगता है, क्योंकि वो जानता है कि लीजर्ट के जैसे यहां और भी शिकारी है, जो पल भर में उसे अपना खाना बना तब यह अचानक उसे एक ठोकर लगती है, और वो देखता है कि यह तो एक छोटा सा बेबी बर्ड है, जो अपने पैरों पर खड़ा नहीं हो पा रहा है, बिल्बी आस्मान में उसकी पेरेंस को डूनने की कोशिश करता है, लेकिन उसे वहां कोई नजर नहीं आता, और लेकने में बहुत ही मासूम लग रहा है, लेकिन बिल्बी इस बंगे में नहीं पढ़ना चाहता था, और वहां से चला जाता है, हम बर्ड को भी उसके पीछे जाते वे देखते हैं, लेकिन बिल्बी उसे ऐसा करने से मना करता है, और अपने और उसके बीच एक लाइन देता है, फिर वो उसे एक बैरी देकर वहां से जाने लगता है, लेकिन देखता है कि एक स्नेक उसे खाने आ रहा है, वो जल्दी से उसे स्नेक से दूर ले जाता है, और लाकर एक पत्थर पर बिठा देता है, उसे लगता है कि शैद ये जगा उसके लिए सेफ रहेगी, ल वो उस बर्ट को बचाने जाता है और देखता है कि सामने एक बड़ा सा सूखा हुआ पेड़ पड़ा हुआ है। इस पर वो उस बर्ट को उस पेड़ में छोड़ने की सोचता है लेकिन वहां कुछ फोक्स उसके पीछे पड़ जाती है। उसे समझ नहीं आता कि आखिर वो इस बर्ट को कहां छोड़े क्योंकि हर जगा कोई न कोई आनिमल उसे अपना खाना बनाना चाता है। एक एक करके वो सब जगा ट्रै करता है लेकिन कहीं पिरानाज, कहीं दूसरे बर्ट, कहीं क्रोकोडाइस तो कहीं शार, हर कोई उन्हें मारने की ही सोचता है। नेचर से भी उन्हें कोई मदद नहीं मिलती और ऐसा लगता है, जैसे बिल भी अब हार मानने वाला है, क्योंकि वो इस बर्ट को बचाते वे पूरी तरह ठक चुका था। इसी तरह भागते वे वो दोनों एक पहाड़ी पर आते हैं, जहां आगे जाने का कोई रास्ता नहीं है। पहाड़ी के नीचे ही आ रही है, और वो बर्ट को बचाने के लिए उस पर जम्प लगता है। लगा देता है, वो उस एगल को बहुत मारता है और इसी चकर में वो बर्ट उसके पंजों से छूट जाता है। बिल्बी भी उसे गिरते हुए देख लेता है और इगल को छोड़ कर बर्ट के पीछे जम्प लगा देता है। जल्दी ही वो उस बर्ट को पकड़ लेता है जो बिल्बी को देखकर बहुत खुश होती है। लेकिन प्रोब्लम ये थी कि वो लोग बहुत उचाई से गिर रहे थे जहां नीचे गिरते ही उनका मरना एकदम तैथा। बिल्बी उस बर्ट को उड़ाने की कोशिश करता है लेकिन वो अभी इसके लिए बहुत छोटा था और ये देखकर बिल्बी उसे उचाल कर उस हिल पर फैट देता है लेकिन खुद को नीचे गिरने से नहीं रोक पाता। बर्ट को भी उसकी चिंता होने लगती है क्योंकि वही था जो सुबा से उसे प्रोटेक्ट कर रहा था और रव वो दोनों एक फैमिली की तरह थे। तबी वो देखता है कि नीचे से फिर वो तेज हवा आ रही है जो बिल्बी को भी अपने साथ उपर ले आई है और इस तरह वो भी सेफली उस हिल पर पहुँच जाता है वो तोनों एक दूसरे से मिलकर बहुत कुश होते हैं और बिल्बी देखता है कि वो बर्डब ऊड़ हो जाती है तो दोस्तों अगर आपको ये मूवी पसंद आई हो तो प्लीज हमें लाइक और सब्सक्राइब करना ना भूले थैंक यू